Hello friends, welcome back my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं तिल मावा के टेस्टी लड्डू। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यह है तिल, बूरा, काजू, मावा और हरी इलायची के कुछ दाने। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने ले ली है कढ़ाई, उसको हम चढ़ा देंगे चूल्हे पर और इसके बाद मैं उसमें ऐड करूँगी तिल। तिल को हमें भूनना है, तो मीडियम आंच पर तिल को हम धीरे धीरे लगातार चलाते हुए पाँच से सात मिनट तक हम भूनेंगे, इनके गोल्डन ब्राउन होने तक। या फिर या ये कह सकते हैं कि तिल भुनने के बाद अपनी शेप से दुगना ले लेता है शेप तब तक। और याद रखिए, हाथ बिल्कुल भी नहीं रोकना है, लगातार चलाते रहना है, अन्यथा हमारा जो तिल है वह नीचे से जल जाएगा और उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो तिल हमारे भुनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे ग्राइंड जार में। जिस कढ़ाई में हमने तिल भुने थे उसी कढ़ाई में हम लेंगे अपना मावा और मावा को बिल्कुल स्लो धीमी आंच पर हम इसको लगातार चलाते हुए इसके कलर चेंज होने तक, या आप ये कह सकते हैं कि मावा से घी सेपरेट होने तक हम धीरे धीरे कॉन्टिन्यूसली इसको चलाते रहेंगे और इसको ऐसे ही भून लेंगे। तो मावा भी हमारा भुनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। इसको हम ठंडा होने के लिए अलग साइड में रख देते हैं। तब तक हम काजू काट लेते हैं। तो छोटे-छोटे पीसेस में सारे काजुओं को हम काट कर इसी तरीके से रख लेंगे। और अब हम देखते हैं आगे क्या करना है। तो काजू हमारे कट चुके हैं। चलिए अब तिल मैंने जो ग्राइंड जार में पीसे थे वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ना बहुत ज़्यादा पतला है ना बहुत ज़्यादा मोटा है, दरदरा पीसा है। तो जिस कढ़ाई में मावा भुना था उसी कढ़ाई में हम सारी चीज़ों को ट्रांसफ़र कर लेंगे। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ बूरा पिसी हुई और चीनी, सॉरी पिसी हुई, या आप बूरा भी ले सकते हैं। फिर मैं उसमें ऐड कर रही हूँ पिसे हुए तिल, फिर उसमें ऐड कर रही हूँ मैं काजू, और फिर उसमें ऐड कर रही हूँ कुटी हरी इलायची के दाने। ये कुटी हुई नहीं है, साबुत है। लड्डुओं में दाने जो मोटे होते हैं वह मुंह में आते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैं पाउडर नहीं डालती हूँ, आप अपने मन के अनुसार पाउडर या दाना कुछ भी डाल सकते हो इलायची के। तो सारी चीज़ों को, सारी सामग्री को मैंने इसी तरीके से मिक्स करके अपने हाथों की हेल्प से इसको हम राउंड शेप दे रहे हैं। आप इसे अपने इच्छा अनुसार शेप को थोड़ा सा बड़ा या छोटा कर सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ के लड्डू बना रही हूँ। तिल के लड्डू कैल्शियम आयरन से भरपूर होता है। यह बच्चे बूढ़े सभी को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है शरीर के लिए, और जाड़ों में तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए। शरीर को गर्म रखने में ये काम आता है। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की तिल मावा की लड्डू की रेसिपी? एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही इजी तरीके से मैंने लड्डू बनाए हैं। तो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और फॉलो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा। मेरे चैनल को देखने के लिए, इतना ढेर सारा प्यार देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।